नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं उन साथियों को जो एनआईओएस के माध्यम से डीएलएड की ट्रेनिंग कर रहे हैं, उनको पाठ्यक्रम 502 में अधिगम, कंप्यूटर आधारित अधिगम को पढ़ना है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीवीआई क्वेश्चन इससे बनते हैं। तो आइए जानते हैं कि कंप्यूटर में कौन कौन से पार्ट्स लगे होते हैं, कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं, कंप्यूटर कैसे सहायक सामग्री के रूप में अधिगम के लिए है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले कंप्यूटर के विभिन्न पार्ट्स को। कंप्यूटर के मुख्य अपकर उपकरणों के नाम। यदि आप कंप्यूटर से थोड़ी भी परिचित हैं तो आप जानते होंगे कि कंप्यूटर कोई अकेला पार्ट या डिवाइस नहीं है, बल्कि कंप्यूटर वह सिस्टम है जिसमें विभिन्न उपकरण पार्ट्स सामूहिक रूप के साथ मिलकर कार्य करते हैं। कंप्यूटर दो भागों में बटा होता है, एक होता है हार्डवेयर और दूसरा होता है सॉफ्टवेयर। कंप्यूटर के वे पार्ट्स जिन्हें हम देख तथा छू सकते हैं हार्डवेयर कहलाते हैं, और दूसरी तरफ कंप्यूटर के वे भाग जिन्हें हम देख तथा छू नहीं सकते और ये वे निर्देश या प्रोग्राम होते हैं जो हार्डवेयर को बताते हैं कि क्या करना है, वे सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। कंप्यूटर के पार्ट्स को कई श्रेणियों में बांटा गया है, जैसे कंप्यूटर केज, जिसको हम लोग कंप्यूटर का बॉडी बोलते हैं, स्ट्रक्चर बोलते हैं। उसके बाद है इनपुट डिवाइस, उसके बाद है आउटपुट डिवाइस, उसके बाद है स्टोरेज डिवाइस। आइए अब कंप्यूटर पार्ट्स की प्रत्येक श्रेणी के बारे में जानते हैं। सबसे पहले कंप्यूटर केज। कंप्यूटर पार्ट्स में कंप्यूटर केज का अपना स्थान है। यह एक प्रकार का कंटेनर होता है जिसमें कंप्यूटर के अनेक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण लगे होते हैं जो कंप्यूटर को बनाते हैं। सभी उप कंप्यूटरों में सिस्टम यूनिट होता है। इसका आकार एक छोटे बक्से के समान होता है। इसमें मुख्यतः निम्नलिखित इलेक्ट्रॉनिक उपकरण लगे होते हैं, जैसे motherboard, CPU, memory, power supply unit. उसके बाद आता है इनपुट डिवाइस। कंप्यूटर पार्ट्स के जिन उपकरणों की मदद से हम कंप्यूटर को निर्देश या आंकड़े पहुंचाते हैं वे उपकरण इनपुट डिवाइस हैं। ये कई प्रकार के होते हैं, जैसे mouse, keyboard, scanner, joystick, touch screen, webcam, digital camera. उसके बाद है आउटपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस की मदद से कंप्यूटर को जो निर्देश या आंकड़े पहुंचाते हैं, कंप्यूटर उन निर्देशों पर प्रोसेसिंग कर उपयोगकर्ता द्वारा वांछित परिणाम देता है। यह परिणाम कंप्यूटर पार्ट्स के जिन उपकरणों द्वारा उपयोगकर्ता द्वारा देखा, सुना या पढ़ा जाता है, वे उपकरण आउटपुट डिवाइस हैं। ये कई प्रकार के होते हैं, जैसे मॉनिटर, स्पीकर, प्रिंटर इत्यादि। उसके बाद है स्टोरेज डिवाइस। कंप्यूटर पार्ट्स में स्टोरेज डिवाइस को आम भाषा में मेमोरी के नाम से जाना जाता है। कंप्यूटर पार्ट्स में ये उपकरण हमारे निर्देशों, आंकड़ों तथा सूचनाओं को लंबे समय तक स्टोर करने का काम करते हैं। स्टोरेज डिवाइस में मुख्यतः निम्न प्रकार है: hard disk drive, floppy disk drive, CD और डीवीडी ड्राइव। अब हम जानते हैं कि कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं, प्रयोग के आधार पर कंप्यूटर तीन भागों में बांटा गया है। एनालॉग कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर वैसे कंप्यूटर होते हैं जिनका इस्तेमाल भौतिक मात्राओं को जैसे तापमान, दाब, गति, वोल्टेज, प्रतिरोध इत्यादि का मापन कर करते हैं, न कि गणना करते हैं। इसका प्रयोग अनुसंधान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में किया जाता है। उसके बाद है डिजिटल कंप्यूटर। डिजिटल कंप्यूटर वैसे कंप्यूटर होते हैं जिनका इस्तेमाल सभी कार्यों को डिजिट के रूप में करते हैं, जिसे बाइनरी नंबर सिस्टम कहते हैं। यह जीरो और एक पर कार्य करते हैं। हम विभिन्न अनुप्रयोगों जैसे शिक्षा, बैंकिंग, व्यापार, मनोरंजन इत्यादि में डिजिटल कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं और आजकल ये काफ़ी प्रसिद्ध है। और उसके बाद है हाइब्रिड कंप्यूटर। हाइब्रिड कंप्यूटर वैसे होते हैं जिनमें एनालॉग और डिजिटल दोनों कंप्यूटर के गुण होते हैं। उदाहरण के लिए हाइब्रिड कंप्यूटर का इस्तेमाल चिकित्सा में अधिक होता है, जैसे कि किसी रोगी का रक्तचाप, धड़कन आदि मापने के लिए एनालॉग यंत्र का इस्तेमाल करने की जगह हम हाइब्रिड कंप्यूटर का इस्तेमाल कर एनालॉग डाटा को पहले डिजिटल डाटा के रूप में बदलते हैं, फिर परिणाम डिजिटल के रूप में स्क्रीन पर प्रदर्शित हो जाता है। अब है कार्य क्षमता के आधार पर कंप्यूटर के प्रकार को चार भागों में बांटा गया है। सबसे पहला है माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर को व्यक्तिगत कंप्यूटर के रूप में भी जाना जाता है। यह एक डिजिटल कंप्यूटर है जो माइक्रो प्रोसेसर पर काम करता है। ये कंप्यूटर छोटे आकार, कम लागत और पोर्टेबल होता है। उसके बाद है मिनी कंप्यूटर। मिनी कंप्यूटर एक मध्यम आकार के बहु प्रसंस्करण बहु उपयोगकर्ता कंप्यूटर है। बहु प्रोसेसिंग एक निश्चित समय पर कई प्रोग्राम या प्रक्रिया चलाने की प्रक्रिया है। मिनी कंप्यूटर एक मध्यम श्रेणी का कंप्यूटर है। यह व्यापार संगठनों में खाते के रखरखाव और वित्तीय डेटा और अनुप्रयोगों के लिए उपयोग किया जाता है। उसके बाद है main frame computer. Main frame computer विशाल कंप्यूटर होते हैं, इतने बड़े आकार के होते हैं जो कि पूरे कमरे या फर्श छेक लेते हैं। मेन फ्रेम कंप्यूटर बड़ी कंपनियों में केंद्रीकृत सेवा देने के रूप में उपयोग किया जाता है। कंप्यूटिंग के क्षेत्र में विकास के साथ मेन फ्रेम का आकार कम हो गया है और प्रसंस्करण क्षमता में वृद्धि हुई है। हजारों लोग एक समय में मेन फ्रेम का उपयोग कर सकते हैं। IBM system Z ten main frame computer का एक उदाहरण है। और अंतिम है।
सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर ऐसे कंप्यूटर होते हैं जो कि बहुत तेज़ और आकार में बहुत बड़े होते हैं। इसका इस्तेमाल सरकारी या बड़े संगठनों में मौसम विज्ञान की जानकारी, उपग्रह, अंतरिक्ष यात्रा, सैन्य एवं वैज्ञानिक अनुसंधान में इस्तेमाल किए जाते हैं। इनमें एक से अधिक सीपीयू होते हैं, जिससे इसकी गति सबसे अधिक तेज व अधिक क्षमता वाले कंप्यूटर होते हैं। भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम 8000 था। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने जाना कि कंप्यूटर के कितने पार्ट्स होते हैं, कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं। दोस्तों, इससे पहले भी मैंने कई वीडियो कंप्यूटर पर बनाई है। डीएलएड के लिए बहुत सारे पाठ्यक्रमों पर हमने वीडियो बनाई है। उसे देखने के लिए हमारे Hindi YouTube channel HighAndHigh Education को सब्सक्राइब करें।